नमस्कार दोस्तों, इस श्टोरी है कैसे लड़के की जिसकी मर्टी नेशनल सेपिंग फर्म में जॉब लग जाती है, काफी इची काछी सेलरी होती है, कुछ साल बाद काम करने के बद बाद इंडिया वापस आता है, और बंगलूरों में रुखता है, जहां पे कुछ उसके काम कर रहे होते हैं और केट एकजैम की तायारी होते हैं, दे के बंदे के पास मेर्याम में अच्छी नॉलेज होती है यह बच्पत प hypoth Kellya लगा था इंहोंने आगे बताया है कि इन्हों ने स्पोर्ट से काभी कुछ सीखा भी जैसे कि टीम क्या होता है असको लीड कैसे करें अन्टर प्रेसर में अपको कॉजिटिव कैसे रखें इन्होंने बताया कि इस चुर्ट से जो कि सीखा उसे इन्हों ताइम होता है एज कंपेर टू इंजीनरिंग स्टुडेंट इन्होंने इंजीनरिंग सेलट कि यह अपना कुछ टाइम स्पोर्ट समय विताना चाहते थे इंजीनरिंग करने के बाद इनकी मंटी निस्टनल से परमें जॉब लग जाती है काफी एचे काजी सेलरी होती है नए सन 2005 में इंडिया वापस फिर से आते हैं और इस बार यह एक हजार स्टूडेंट को पढ़ाते हैं इसलिए एक चुटे से कमरी में दोस्तों को पढ़ाते थे जो कि अब एक क्लासरूम में तब्दिल हो चुगा था तो इतना अच्छा कासा रिस्पॉंस मिलने के कारण इन्ह जैसे कि मुंबई पूने चन्नाई और दिल ही इन्होंने अपने इंटर्व्यू में बताया कि यह जहां कहीं वह आते थे पूरा और्टोरियम खजाख चबारा होता था तो कई वक्सॉप से इस्टेडियम में लेते थे एक बार इनका एक मैस का वक्सॉप हो जिसमें 20,000 सब्सक्राइब नहीं कर पाते थे संद 2009 से इन्होंने अपनी लेक्ट्स की व्यूडियो बनाने सुरू किया 45 सहरों में स्ट्रीमिंग करने सुरू किया जहां पर वो ट्रेवल नहीं कर सकते थे इनका था बाइजूस क्लास के नाम से ब्रेंड बचुगा था अपने साथ एक क्लास को बैजूस क्लास के नाम से ज्यादा कहते थे जो कि ब्रेंड बच चुका था तो इन्होंने इसे हटाना ठीक नहीं समझा तो फ्रेंट्स आगे जलके लिए बैजूस क्लास को अपना ब्रेंड नेम बनाते हैं असली कहानी तो अब चुरू होती है संद 2011 में यह और इ इन्होंने प्रामरी स्कूल के बच्चों में बहुत बड़ा गयर देखा इन्होंने अपने बच्पन में भी एकस्पेरियंस किया था प्रामरी स्कूल के जोग ठीचर होते हैं वह कॉंसेप्ट्वल क्लारेटि जगह अधर चीज़ों पर जादा अधर फोकस किया और नहीं सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें तो यह इंपोर्टेंट चीज है इंडिया की तीसरी मुस्ट वैल्यू बिलियन डॉलर है इनके 42 इन रिजिस्टर्ड इस्टुडेंट्स है और इन्होंने बताया की इस्टुडेंट्स जो इनके आप पर आते हैं इनके आप को 17 से ज्यादा सहरों की इस्टुडेंट्स करते हैं उनके नए तरीके को फोलो करते हैं ताकि वह इस्टुडेंट्स के फीचर्स को यूज करके इस्टुडेंट्स को पढ़ा सके अब इन्डिया के बाहर भी तुसरे कंट्री में विजिट मारने के दयारी कर रहे हैं इनके अच्छी बिजनस मॉडल को देखकर इन्वेस्टर काफी अधा इंप्रिस हुए और इसमें इन्वेस्ट किया जिसे की सिकोया कैपिटल सोफीना मार जुकरबर्ग वारे क्रियेट की कं इनके कंपनी में इन्वेस्ट किया इन्डिया की मॉस्ट एजुकेशनल फंड्रेजिंग कंपनी बन चुकी है तो दोस्तों यह थी पूरी कहानी कैसे कंपनी बनी और इसकी वेलिवास आठ बिलियन डॉलर चुकी है तो इस वीडियो को यहीं पे हम खतम करते हैं अंतर में ज एट लास्ट वीडियो के लिए आके बहुत धन्यवाद थैंक यू